फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous English romantic poet John Keats की एक बहुत ही फेमस पोएम के बारे में, जिसका नाम है Ode on a Grecian Urn. ये जो पोएम थी ये 1819 में लिखी गई है। 50 लाइंस की ये पोएम है और 5 स्टैंजाज में बांटी गई है। हर स्टैंजा में 10 लाइंस हैं। अब फ्रेंड्स बात करें इस पोएम की तो ये पोएम जो है ये काफ़ी कम्प्लेक्स और मिस्टीरियस पोएम मानी जाती है और ये इसलिए भी मिस्टीरियस है क्योंकि बहुत ही सिंपल सेटिंग है इसकी। स्पीकर जो है वो हमें एक अर्न, एक Grecian Urn के बारे में बता रहे हैं। ग्रीशियन यानी जो ग्रीस का है और अर्न एक तरह के वेज को कहा जाता है, वॉज जिसे कहते हैं। तो ये जो अर्न है ये ग्रीस का है और ग्रीस की जो कलाकृतियाँ हैं वो हमें इस अर्न में नज़र आ रही हैं। और स्पीकर उसी अर्न को देखता है और ग्रीस की जो पुरानी सभ्यता थी उन्हें समझने की कोशिश करता है। साथ ही बहुत सारी पिक्चर्स आती हैं उसके मन में उस अर्न को देखकर और वहाँ ये जो पिक्चर्स हैं ये पोएट हमसे डिस्कस करते हैं। इस पोएम में एक डेफिनेट राइम स्कीम नहीं है, यानी हर जो स्टैंजा है उसमें अलग-अलग राइम स्कीम्स फॉलो किए जाते हैं। साथ ही फ्रेंड्स अगर बात करें थीम की तो इस पोएम में काफ़ी सारी थीम्स को डिस्कस किया गया है। सबसे पहली थीम जो है वो है हिस्ट्री, यानी जो इतिहास हम कह सकते हैं, किस तरह से समय बदला है और क्या कुछ हमें चेंजेस नज़र आ रहे हैं, ये सब हम इस अर्न को देखकर समझ सकते हैं। तो यहाँ इस हिस्ट्री का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा है। दूसरी चीज़ है यहाँ पर मॉर्टेलिटी एंड डेथ, यानी कैसे लोग मर जाते हैं और उनकी डेथ होती है, वो इस लाइफ से दूर चले जाते हैं। लेकिन चूंकि ये जो अर्न है ये एक नॉन लिविंग थिंग है तो ये कभी मरेगा नहीं, ये हमेशा यहाँ रहेगा और आने वाली जनरेशन को भी ये कहानियाँ बताता रहेगा। और एक लास्ट थीम है वो है ट्रुथ एंड ब्यूटी। इस पोएम में हमें ये समझाने की कोशिश की गई है कि ट्रुथ और ब्यूटी दोनों एक ही चीज़ हैं और उनमें कोई अंतर नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हम और बेहतर समझेंगे जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे। फ्रेंड्स अगर बात करें इस पोएम के पोइट की तो John Keats एक इंग्लिश रोमांटिक पोइट थे। उनका जन्म हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1795 में और उनकी डेथ हुई थी 23 फरवरी 1821 में। बहुत ही कम उम्र में उनकी डेथ हो गई थी। उन्हें एक बीमारी हो गई थी जिसे ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है, तो उसी के कारण उनकी डेथ हो गई। साथ ही उनकी फेमस वर्क्स में Ode to a Nightingale, Ode to Autumn, Sleep and Poetry ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं।
Thou still unravished bride of quietness, यानी दाव, दाव यहाँ पर ओल्ड इंग्लिश वर्ड है जिसका मतलब है यू. तो यहाँ यू किसके लिए यूज़ हुआ है? उस अर्न के लिए, वो जो Grecian Urn है उसके लिए यूज़ हुआ है। पोएट कहते हैं कि तुम क्या हो, एक ब्राइड हो, यानी एक पार्टनर की तरह हो, किसकी? तो क्वाइटनेस की, यानी चुप्पी की। चुप्पी की एक पार्टनर की तरह हो जो अनरैविश्ड है, यानी प्योर है, इनोसेंट है। Thou foster child of silence and slow time, और साथ ही तुम क्या हो तो फॉस्टर चाइल्ड, यानी जिसे एडॉप्टेड चाइल्ड, गोद लिया हुआ बच्चा कहें, किसकी? तो साइलेंस यानी चुप्पी, सन्नाटे की, और स्लो टाइम, धीरे धीरे बीतते समय की। अब ये सारी चीज़ें क्यों कही जा रही है? क्योंकि जो अर्न है बिल्कुल साइलेंट है, क्वाइट है, कुछ कह नहीं सकता, और जो लंबा समय बीता है वो हमें इस अर्न पर दिख रहा है, हमें इससे समझने में हेल्प मिल रही है। Sylvan historian who canst thus express a flowery tale more sweetly than our rhyme. Friends, sylvan का मतलब होता है गवार, जो पढ़ा लिखा ना हो। तो ऐसा हिस्टोरियन जो पढ़ा लिखा नहीं है, यहाँ इस अर्न को कहा जा रहा है। लेकिन फिर भी वो क्या करता है, वो एक्सप्रेस करता है, एक कहानी बताता है, एक फ्लावरी टेल, यानी एक बहुत ही खूबसूरत कहानी बताता है और ज़्यादा बेहतर तरीके से बताता है। किससे? तो हमारी राइम से, हमारी कविताओं से, हमारी पोइट्री से। यानी जिस तरह से लोग हिस्ट्री लिखते हैं पोएम्स के थ्रू, राइटिंग्स के थ्रू, उनसे बेहतर हिस्ट्री कौन बता रहा है? तो ये urn. What leaf fringed legend haunts about thy shape of deities और मॉर्टल्स। यानी ये जो लीजेंड, ये जो कहानियाँ तुम्हारी शेप पर हैं, जो पत्ते के जैसे किनारों पर लगी हुई हैं और तुम्हारी पूरी बॉडी पर हैं, वो आखिर किसकी हैं? ऑफ डीटीज़ यानी भगवान की हैं या मॉर्टल्स इंसानों की हैं? तुम किसकी कहानी बता रहे हो ये मैं जानना चाहता हूँ। और ऑफ बोथ या इन दोनों के। इन टेम्पल और द डेल्स ऑफ आर्केडी, यानी कहाँ पर तुम ये बता रहे हो, मंदिरों में या जो आर्केडी के डेल्स थे उनके उस जगह पर, यानी ग्रीस के कौन से हिस्से की कहानी है, भगवान की कहानी है, इंसानों की कहानी है, आखिर तुम क्या बता रहे हो। What man और गॉड्स आर दीज, यानी तुम्हारे ऊपर ये जो कलाकृतियाँ हैं वो कौन से इंसान या भगवान की है। What maiden sloth, और ये जो लड़कियाँ हैं, ये जो विमेन हैं, वो कौन हैं। What mad pursuit, what struggle to escape, कौन सी एक मैड यानी पागल जैसी जिद थी, एक कौन सी ऐसी सनक थी जिसके कारण ये ड्राइंग बनाई गई है तुम पर, या क्या ऐसी स्ट्रगल को यहाँ पर दिखाने की कोशिश की है, क्या कोई एस्केप करना चाहता था, भागना चाहता था।
What pipes and timbrels, what wild ecstasy. और साथ ही यहाँ जो पाइप्स और टिम्ब्रल्स हैं, जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ दिखाए जा रहे हैं, वो किस बारे में हैं? क्या ये किसी वाइल्ड एक्सटेसी यानी कुछ बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग घटना हुई थी उसे बता रहे हैं? यानी ये जो पोइट हैं ये इस फर्स्ट स्टैंजा में ये बता रहे हैं कि ये एक urn है, बहुत सारी ड्राइंग्स बनी हैं उस पर, और ये देखकर ही समझ में आ रहा है कि वो एक लंबी हिस्ट्री बता रहा है। लेकिन ये हिस्ट्री किस बारे में है ये समझना अभी थोड़ा मुश्किल है। Heard melodies are sweet but those unheard are sweeter. यानी जो ट्यून्स, जो मेलोडीज़ हम सुन सकते हैं वो हमें बहुत ही मीठी लगती हैं, लेकिन ऐसी मेलोडीज़ जिन्हें हम नहीं सुन सकते हैं वो और भी ज़्यादा मीठी होती हैं। यानी जो सन्नाटा होता है, जो चुप्पी होती है और उसमें हम इमेजिन करते हैं, वो जो इमेजिनेशन होती है वो रियलिटी से भी ज़्यादा अच्छी होती है, ज़्यादा मीठी होती है। देयरफॉर ये सॉफ्ट पाइप्स प्ले ऑन, इसलिए इस जो urn पर ये जो पाइप्स बनी हैं, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स बने हैं, पोइट कह रहे हैं कि तुम उन्हें बजाते रहो क्योंकि मैं फील कर सकता हूँ उनसे कौन सी म्यूज़िक आ रही होगी। Not to the sensual ear but more endeared pipe to spirit deities of no tone. यानी यहाँ पोइट कहते हैं कि जो सेंसुअल ईयर है, जो मेरे कान हैं, वो भले उस म्यूज़िक को नहीं सुन सकते हैं, पर मैं ये ट्यून समझ रहा हूँ और ये ट्यून ज़्यादा एंडियर्ड, ज़्यादा पसंद किसके लिए हैं, तो स्पिरिट डीटीज़, यानी एक तरह से कह सकते हैं जो भगवान होते हैं, डिटीज़ यानी भगवान, किसके भगवान, ऑफ नो टोन यानी साइलेंस, चुप्पी के। यानी सिंपली इस लाइन में बताया गया है कि जो पाइप से निकल रहे ट्यून हैं वो क्या है, वो हमारी कानों के लिए नहीं है बल्कि वो सन्नाटे के लिए हैं और उस सन्नाटे में हम उस म्यूज़िक को इमेजिन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट लाइन में पोइट कहते हैं, fair youth beneath the trees, thou canst not leave thy song, nor ever can those trees be bare. अब ये सारी ड्राइंग्स जो है, चूँकि वो एक urn पर है तो उनमें कोई मूवमेंट नहीं होगा, तो इन्हीं ड्राइंग्स के बीच में एक पेड़ के नीचे एक लड़का बैठा है जो कि क्या कह रहा है, पाइप्स बजा रहा है और गाने गा रहा है। तो उसके लिए पोइट कहते हैं कि जो लड़का है, जो फेयर यूथ है, तुम कभी भी अपना गाना बंद नहीं कर सकते, इस ट्यून को तुम रोक नहीं सकते हो, और साथ ही ये जो पेड़ है जिसके नीचे तुम बैठे हो उसके पत्ते कभी झड़ेंगे नहीं। तो ये जो स्प्रिंग का मौसम जैसा है ये कभी ख़त्म नहीं होगा। Bold lover never never canst thou kiss. अब यहाँ पर एक और पेंटिंग के बारे में बताया जा रहा है जो इस urn पर बनी है।
और ये पेंटिंग किसकी है? तो दो लवर्स की। ये दोनों लवर जो हैं ये किस करने वाले हैं, इनके लिप्स टच नहीं हुए हैं। तो यहाँ पर पोइट कहते हैं कि ये जो लवर हैं ये कभी किस नहीं कर सकते, चूँकि ये इस अर्न पर है तो मूवमेंट नहीं होगी। लेकिन though winning near the goal yet do not grieve, यानी भले ही तुम अपने गोल के इतने पास होकर भी जीत नहीं पा रहे हो, उसे किस नहीं कर पा रहे हो, फिर भी ग्रीव नहीं करो, यानी दुखी मत हो। और इसका एक बहुत ही अच्छा रीज़न भी है। शी कैनॉट फेड, यानी तुम्हारी जो लवर है वो कभी फेड नहीं होगी, गायब नहीं होगी, हमेशा तुम्हारे पास रहेगी। Though thou hast not thy bliss, forever wilt thou love and she be fair. यानी भले ही तुम्हें तुम्हारी ब्लिस, तुम्हारी खुशी नहीं मिल रही, तुम अपने लवर को किस नहीं कर रहे, लेकिन ये जो तुम्हारा प्यार है ये हमेशा ऐसा ही रहेगा और वो हमेशा ऐसी ही ब्यूटीफुल रहेगी। समय का उस पर कोई असर नहीं होगा, वो बूढ़ी नहीं होगी। तो इसलिए ये मत सोचो कि तुम हार गए, बल्कि तुम्हारा प्यार जो है वो और भी आगे यूँ ही चलता रहेगा। A happy happy boughs that cannot shed your leaves, nor ever bid the spring adieu. अब यहाँ पर कुछ डालियों की भी तस्वीर बनी है जिनके बारे में पोइट कहते हैं कि इन डालियों के पत्ते कभी नहीं झड़ेंगे और ना ही इस पेंटिंग में जो स्प्रिंग का मौसम है वो कभी ख़त्म होगा। And happy melodist unwearied, forever piping songs forever new. और जो मेलोडिस्ट था, जो उस पेड़ के नीचे बैठा हुआ अपनी धुन गा रहा था, अपनी पाइप्स बजा रहा था, वो हमेशा यूँ ही खुश रहेगा और कभी थकेगा नहीं। लगातार वो ये जो धुन है उन्हें बजाते रहेगा, नए धुन बनाते रहेगा। More happy love, more happy happy love, यानी जो प्यार है वो बढ़ता जाएगा और जो हैप्पीनेस है, खुशियाँ हैं, वो भी बढ़ती चली जाएंगी। Forever warm and still to be enjoyed, forever panting and forever young. यानी ये जो प्यार है ये हमेशा इतना ही गहरा रहेगा, इतना ही इसे एंजॉय किया जा सकेगा। खुशियाँ जो है वो कभी ख़त्म नहीं होंगी और ये जो ड्राइंग्स हैं ये इसी तरह फ्रेश रहेंगी, यंग रहेंगी। यानी समय का भी इन पर कोई असर नहीं होगा। ये जो खुशियाँ, ये जो एंजॉयमेंट हम इस अर्न पर देख सकते हैं वो हमेशा यूं ही रहेंगी। All breathing human, passion far above. अब यहाँ बात हो रही है ह्यूमंस की। हमें बताया जाता है कि ये जो ह्यूमंस होते हैं उनका जो पैशन होता है वो इससे ऊंचा होता है, वो इस तरह के बारे में नहीं सोचते हैं।
That leaves a heart high sorrowful and cloyed. और इस कारण क्या होता है, उनका जो दिल होता है वो सॉरोफुल रहता है, यानी दुखों से भरा हुआ रहता है, क्योंकि उनकी जो पैशन होती है वो बिल्कुल अलग होती है। A burning forehead and a parching tongue. और साथ ही क्या होता है, बर्निंग फोरहेड यानी फीवर्स होते हैं, और पार्चिंग टंग यानी उन्हें प्यास लगती है, उनका गला सूखता है। तो ये सारे चीज़ें कब होती हैं, जब ह्यूमंस में पैशन कुछ ज़्यादा बढ़ जाता है, तो हार्ट एक होता है, यानी दिल में दर्द होता है, फीवर्स होते हैं और प्यास लगती है। अब फोर्थ स्टैंजा शुरू होता है और इस फोर्थ स्टैंजा में जो अर्न का एक दूसरा हिस्सा है उस पर पोइट की नज़र पड़ती है और वो उसे एक्सप्लेन करते हैं। Who are these coming to the sacrifice, यानी अब जो पिक्चर है वो एक तरह की सेरेमनी की लगती है, ऐसा लगता है जैसे कुछ घटनाएँ घट रही हैं यहाँ पर, और इसके बारे में पोइट क्वेश्चन करते हैं कि इस सेरेमनी में, इस रस्म में आखिर कौन से लोग शामिल हो रहे हैं। To what green altar O mysterious priest leadest thou that heifer lowing at the skies. Friends, heifer का मतलब होता है गाय की जो बच्ची होती है, जिसे बछिया कहते हैं। तो यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि ये जो प्रीस्ट है, जो देखने से लग रहा है कि शायद ये कोई प्रीस्ट है, पूजा करवाने वाला है चर्च में, वो क्या कर रहा है, वो एक काव को अपने साथ ले जा रहा है और जो काव है वो स्काई यानी आसमान की तरफ देख रही है और आवाज़ें निकाल रही है। और ये जो प्रीस्ट है ये इस गाय को एक अल्टार, एक छोटे से स्टेज की तरफ ले जा रहा है। तो आखिर ये किस तरह की सेरेमनी है और इसमें कौन से लोग शामिल हुए हैं। And all her silken flanks with garlands dressed, और जो वो काव थी उसके जो फ्लैंक्स हैं यानी उसकी जो स्किन पर छोटे-छोटे फर हैं वो क्या हैं, डेकोरेट किए गए हैं गार्लैंड से यानी मालाएं से। तो ये जो काव है ये सेरेमनी के लिए पूरी तरह से प्रिपेयर्ड है। अब ये लोग कहाँ से आए हैं इसके बारे में दोबारा से पोइट क्वेश्चन करते हैं। What little town by river or sea shore, यानी कोई छोटा सा शहर जो कहाँ हो, किसी नदी या किसी समुद्र के किनारे हो। और mountain built with peaceful citadel, या किसी पहाड़ी पर बना हुआ जहाँ पास में ही एक सिटाडेल, एक छोटा सा चर्च हो। Is emptied of this folk this pious morn, कौन से ऐसे शहर है जिससे ये जो फोक हैं, जो लोग हैं वो आए हैं, क्योंकि वो शहर तो अब खाली हो गया होगा, उसके जो लोग हैं वो यहाँ इस सेरेमनी में आए हैं, तो वो शहर क्या होगा, एम्प्टी होगा, खाली होगा इस पीएस मॉर्न में। यानी ये जो सुबह है, मॉर्न यानी सुबह है, जो कि कैसी है, पीएस है, यानी भगवान की पूजा करने के लिए है। यहाँ एक सेरेमनी हो रही है, प्रीस्ट हैं, तो ज़रूर ही कोई गॉडली रिलेटेड सेरेमनी होगी।
And little town thy streets for evermore will silent be. अब बात हो रही है उस टाउन की जहाँ से ये लोग आए हैं, तो उसके लिए पोइट कहते हैं कि वो जो छोटा शहर है उसकी सड़कें हमेशा के लिए साइलेंट रहेंगी। क्यों? क्योंकि ये जो लोग हैं ये लौट कर अपने घरों को नहीं जाएंगे। ये सारी चीज़ें कहाँ हैं? एक urn पर ड्रॉ की हुई हैं और उनमें मूवमेंट नहीं होगा तो वो जो शहर रहा होगा जहाँ से ये लोग आए हैं वो हमेशा यूं ही क्या करेंगे, खाली रहेंगे। And not a soul to tell why thou art desolate and can never return. और एक भी सोल, एक भी आदमी, एक भी आत्मा नहीं होगी जो ये बता पाएगी कि, तु, कि तुम क्यों अकेले हो, खाली हो और तुम में कोई नहीं रहता, क्योंकि कोई बताने वाला ही नहीं है। जो बता भी सकता है वो क्या है, वो उस urn का एक हिस्सा है और चूंकि उसमें कोई मूवमेंट नहीं होगी तो कोई कभी ये बता नहीं पाएगा कि आखिर तुम क्यों खाली हो, क्यों तुम्हारे पास लोग नहीं हैं। अब यहाँ लास्ट स्टैंजा शुरू होता है और पोइट कहते हैं, O Attic shape, fair attitude, with breed of marble men and maidens overwrought. यानी यहाँ पर क्या किया जा रहा है, उस urn को डिफाइन किया जा रहा है कि वो कैसा है। उसका शेप एक एटिक की तरह है, उसकी जो लंबाई है वो काफ़ी अच्छी है और साथ ही उस पर क्या है, मेन एंड मेडन्स यानी आदमी और औरतें जो हैं उनकी ड्राइंग्स बनी हुई है या वो उकेरे गए हैं जो कि मार्बल के हैं और चारों तरफ ये मेन एंड वुमेन हमें उस urn पर दिखाई दे रहे हैं। With forest branches and the trodden weed, और साथ ही हमें दिखाई दे रहे हैं फॉरेस्ट यानी जंगल के पेड़ों के ब्रांचेस और साथ ही जो वीड्स होते हैं, जो छोटे-छोटे पौधे घास होते हैं, वो भी हमें नज़र आ रहे हैं। Thou silent form dost tease us out of thought as doth eternity. यानी तुम्हारा ये जो साइलेंट फॉर्म है, जो तुम में कोई मूवमेंट नहीं होती, फिर भी तुम हमें इतना कुछ दिखा रहे हो, ये हमें क्या करता है, ये हमें टीज़ करता है, थोड़ा सा परेशान करता है और हमें हमारी थॉट से, हमारी सोच से बाहर ले आता है। जैसे कि मानो ये एक इटर्निटी हो, अनंत हो, कभी ख़त्म नहीं हो। तुम में ऐसी एक तरह की आकर्षण है और इसलिए हम सोच से बाहर खिंचे चले आते हैं, लेकिन ये सच नहीं है। कोल्ड पैस्टोरल यानी चूंकि तुम हमें नई प्रॉब्लम्स दे रहे हो और प्रॉब्लम के बारे में बता नहीं रहे हो, तो इसलिए यहाँ पर जो स्पीकर हैं वो इस urn को कोल्ड कह रहे हैं। अब आगे यहाँ पोइट कहते हैं, When old age shall this generation waste, thou shalt remain.
यानी जब ओल्ड एज आएगी और हमारी ये जो जनरेशन है ये बर्बाद हो जाएगी, बूढ़ी हो जाएगी, मर जाएगी, तब भी तुम ऐसे ही रहोगे, तुम में कोई चेंजेस नहीं आएगी, तुम्हें बुढ़ापा नहीं आएगा। In midst of other woe then ours a friend to man. और उस समय हमारे पास क्या होगी, कई तरह की परेशानियाँ, वो यानी परेशानियाँ होंगी, लेकिन तब तुम क्या करोगे, तुम एक फ्रेंड की तरह हमारा साथ दोगे, क्योंकि तुम हमें कई सारी चीज़ें बताओगे, वो चीज़ें जो अभी शायद मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। टू हुम दाउ सेएस्ट, और साथ ही तुम क्या कहोगे हमें, beauty is truth, truth beauty. यानी खूबसूरती जो है वो सच्चाई है और सच्चाई जो है वो खूबसूरती है। यानी सच बहुत खूबसूरत है और उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। खूबसूरती का मतलब है कि जो सच्चाई है उसमें चेंजेस नहीं लाए जा सकते, जो जैसा है वैसे ही उसे एक्सेप्ट करिए तो जो सच्चाई है वो खूबसूरत हो जाती है। That is all you know on earth and all you need to know. बस इतनी सी ही चीज़ है जो आपको इस अर्थ, इस धरती पर जानने की ज़रूरत है और इतना ही आपको इस धरती पर पता भी चलेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये वीडियो ख़त्म होती है। इस पोएम में पोइट ने बेसिकली यही बताया है कि किस तरह हिस्ट्री का एक सोर्स जो है वो हमें लाइफ के डिफरेंट लेसन सिखा सकता है। हमें बस अपनी आंखें खोल कर सच्चाई को देखना है और उसे एक्सेप्ट करना है। तो फ्रेंड्स, ये थी John Keats की poem Ode on a Grecian Urn. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।